आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Some vertebrates show hibernation in winter. Birds and mammals do not show this feature. Give reason. पूछा गया है कि कुछ वर्टिब्रेट्स ऐसे होते हैं जहाँ पे hibernation दिखाई देता है। hibernation का मतलब क्या होता है? तो hibernation का मतलब होता है कि जिसे कि हम लोग winter स्लीप कहते हैं। और ये ऑर्गेनिज्म क्या होता है कि जब winter आता है तो उस टाइम पे हाइड कर जाते हैं एक पर्टिकुलर प्लेस में और उनका मेटाबॉलिज्म जो है वो एकदम से स्लो हो जाता है, जिसकी वजह से जो पूरा winter सीजन रहता है वो एकदम से गायब रहते हैं और जब winter खत्म होता है तो फिर वो निकल के आ जाते हैं। तो बेसिकली ये उन ऑर्गेनिजम्स में दिखाई देता है जो कि पोइकिलोथर्म्स होते हैं। पोइकिलोथर्म्स का अगर हम लोग देखें तो ये ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनको कि हम लोग कोल्ड ब्लडेड भी कहते हैं। और इसका मतलब ये होता है कि इनका जो इंटरनल टेम्परेचर होता है वो कांस्टेंट नहीं होता है, वो कंटिन्यूअसली चेंज होते रहता है with respect to the environmental temperature. और एनवायरनमेंट में जब कोल्ड होता है तो उस टाइम पे वो लोग फूड का स्कारसिटी को स्कारसिटी से बचने के लिए वो लोग क्या करते हैं कि एक प्लेस पे हाइड हो जाते हैं और अपने मेटाबॉलिज्म को स्लो कर देते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि उनका टेम्परेचर भी चेंज हो जाता है और वो लोग क्या होता है कि आराम से उस पर्टिकुलर हार्श फेज को एकदम से चेज कर पाते हैं। लेकिन यही चीज जो है वो कुछ कुछ मैमल्स में एब्सेंट रहते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल जो हमारे क्या होते हैं कि बर्ड्स होते हैं या फिर मैमल्स होते हैं। तो बर्ड्स और मैमल्स में अगर देखा जाए तो ये लोग पर्टिकुलरली होमियोथर्म्स होते हैं। होमियोथर्म्स का मतलब होता है कि जिनमें कांस्टेंट बॉडी टेम्परेचर पाया जाता है और कांस्टेंट बॉडी टेम्परेचर होने की वजह से क्या होता है कि यहाँ पे जो चेंजेस होते हैं एनवायरनमेंट के साथ वो नहीं दिखाई देते हैं और थ्रू आउट द ईयर यहाँ पे कांस्टेंट टेम्परेचर पाया जाता है, जिसके लिए क्या होता है कि यहाँ पे कोई भी hibernation नहीं दिखाई देता है। और hibernation के साथ साथ जो टर्म यूज होता है उसको हम लोग एस्टिवेशन के नाम से जानते हैं। और एस्टिवेशन का मतलब होता है जो कि समर स्लीप होता है, यानी कुछ कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि समर को अवॉइड करने के लिए हाइड कर जाते हैं। तो इसी चीज में डिफरेंस आता है कि एक जन जो है वो होमियोथर्म है, यानी जिसका टेम्परेचर कांस्टेंट है, और दूसरा पोइकिलोथर्म है जहाँ पे ये सारी चीजें दिखाई देती हैं। तो अगर पोइकिलोथर्म का बात करें तो जो लिजार्ड्स होते हैं वहां पे जो hibernation है वो दिखाई देता है और साथ में हम कह सकते हैं जो टॉर्टोइज होते हैं उनमें भी ये चीज दिखाई देता है। तो इसी को हम नोट डाउन कर लेंगे जो कि यहाँ पे करेक्ट फॉर्म ऑफ आंसर हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।